अब हम डिस्कस कर रहे हैं प्यूरिफिकेशन ऑफ Colloids. जैसा कि अभी आपने देखा था कि हमने जब भी कोलाइड को प्रिपेयर किया है तो उनमें से एक मेथड ऐसा था प्रिपरेशन का जिसे कि हमने नाम दिया था पेप्टाइजेशन का, और इस मेथड में हमने एक इलेक्ट्रोलाइट यूज़ किया था। और इसकी एक्सप्लेनेशन बड़ी ही सिंपल थी कि उनमें से इलेक्ट्रोलाइट में से कोई स्पेसिफिक कोई भी आयन जो है कोलाइडल पार्टिकल जो है यानी कि जो डिस्पर्स्ड, अ, फेज थे वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं और इसी के कारण वो उनमें आपस में रिपल्शन हो जाती है। इसके अलावा आप जब भी कोलाइडल सोल्यूशन को प्रिपेयर करते हैं केमिकल मेथड से भी, तो आप देख सकते हैं कि जैसे कि इस पर्टिकुलर चीज़ में आपने देखा कि फेरिक हाइड्रोक्साइड का सोल बना है, तो साथ में आपके पास ये हाइड्रोजन क्लोराइड, ये यहाँ पे गोल्ड के सोल में आपको ये भी दो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स दिख रहे हैं। तो इन्हें हम कैसे सेपरेट करेंगे? अगर वाटर है और वाटर में ही सोल बनना है तो ये तो हो गया इसके लिए डिस्पर्जन मीडियम, या यहाँ पे जैसे दिख रहा है डिस्पर्जन मीडियम, लेकिन इनका कोई डिस्पर्जन मीडियम या फेज से कोई कनेक्शन नहीं है, तो हमें इन पार्टिकल्स को रिमूव करना है, राइट। तो इन्हें रिमूव करने के लिए अब हमें सबसे सिंपल पॉइंट ये है कि कुछ ऐसे मेथड डिवाइस करने हैं जिससे कि हम इसको रिमूव कर सकें, और इसीलिए हम इसमें जो कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं वो है purification of the Colloids. So वो जो प्रोसेस यूज़ करे जा रहे हैं जिसमें कि हम अमाउंट ऑफ इम्प्योरिटीज़ को हम रिड्यूस कर देंगे, राइट, तो उस सभी प्रोसेस को हम नाम देंगे प्यूरिफिकेशन प्रोसेसेस, जिसमें से हमारे पास तीन प्रोसेस आपके इस, अ, सिलेबस में अलाउड है डिस्कस करने के लिए। तो वो तीन प्रोसेस हम लोग डिस्कस करेंगे, जिसमें कि डायलिसिस में पहला है, राइट। अब डायलिसिस बेसिकली मेडिकल टर्म्स में काफ़ी कॉमन वर्ड है और इसके अलावा किडनी के साथ भी काफ़ी हद तक ये रिलेटेड है, जैसे कि सभी को नेफ्रॉन के फंक्शंस पता है डायलिसिस का। लेकिन यहाँ पर हम बायोलॉजिकल डायलिसिस के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर लेबोरेटरी डायलिसिस के बारे में बात कर रहे हैं कि आप डायलिसिस के प्रोसेस से हम किस तरीके से, आ, इन पार्टिकल्स को रिमूव कर सकते हैं जो कि इम्प्योरिटी का रोल प्ले कर रहे हैं एक कोलॉइड के लिए, राइट। तो इसका बहुत ही सिंपल सा मेथड है। इसके लिए हमें सबसे पहले एक ऐसा मेम्ब्रेन वाला पार्टिकल, आ, लेना पड़ता है, पार्टिकल कह लीजिए या आपके पास कोई शीट कह लीजिए, वो लेना पड़ता है। जैसे कि इसमें एग्जाम्पल दिया हुआ है कि आपके पास कोई पार्चमेंट पेपर हो सकता है, सेलोफेन शीट हो सकती है, या कोई, आ, ब्लैडर भी हो सकता है, एनिमल ब्लैडर जिसको बोला जाता है, ठीक है। मोस्ट कॉमनली इसमें पिग ब्लैडर यूज़ होता है। तो ये चीज़ों का आप यूज़ कर सकते हैं। तो इनके सबसे ख़ास बात यह है कि इन शीट्स में छोटे होल्स होते हैं, राइट, और ये जो छोटे होल्स होते हैं, इन छोटे होल्स से वो टाइनी पार्टिकल जो है वो पास आउट हो जाते हैं, but colloidal particle because of their larger size they are unable to pass.
और यही एक चीज़ का डिफरेंस भी बनाती है कि जो कोलाइडल पार्टिकल्स हैं वो ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स से बिगर होते हैं, जिस वजह से वो इन मेम्ब्रेन के टाइनी होल से पास आउट नहीं हो पाते हैं, जिसके कारण हम इसको ईजिली फ़िल्टर कर सकते हैं। और इस तरह की जो मशीन होती है उसको हम बोलते हैं डायालाइज़र, राइट। तो यहाँ पर आपके पास इस पिक्चर में दिखाया हुआ है कि किस तरीके से आपके पास यहाँ पर आ, ये एक हमने मेम्ब्रेन रखा हुआ है, ये जो आपके पास ये ब्लैक बॉटल दिख रही है आपको, ये मेम्ब्रेन है basically, it's a sheet of membrane. तो यहाँ से वाटर का इनलेट हो रहा है इस पॉइंट से और यहाँ से वाटर आउट हो रहा है। तो वाटर कंसिस्टेंटली कॉन्स्टेंटली यहाँ से फ्लो होता जा रहा है। और जो भी आपके पास सोल पार्टिकल्स होंगे, मीन्स कोलाइड पार्टिकल्स होंगे, वो इस मेम्ब्रेन से पास आउट नहीं होंगे, राइट। लेकिन जो क्रिस्टलॉइड्स हैं, मीन्स क्रिस्टलॉइड मीन्स जो आयनिक पार्ट्स हैं, वो यहाँ से ईजिली पास आउट हो जाते हैं। इस एनिमेशन में हम देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पर एक मेम्ब्रेन रखा हुआ है और आप एक कोलाइडल को यहाँ पे ऐड करते हैं तो आप देखते हैं कि इस मेम्ब्रेन से जो कोलाइड के पार्टिकल्स हैं वो पास आउट नहीं होते हैं। इनफैक्ट जो टाइनी पार्टिकल्स हैं जिन्हें हम आयंस बोलते हैं, वो पार्टिकल्स जो है यहाँ से पास आउट हो जाते हैं और इस तरीके से ये सेपरेट हो सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे हमने मेम्ब्रेन के ऊपर रखा हुआ है, आप इसे एक बैग या पॉलीथीन जैसे लाइक बैग टाइप आप बना के ऐसा रख सकते हैं, जिसमें आप देखेंगे कि यहाँ से आप कॉन्टीन्यूसली वाटर का यहाँ पे फ्लो रखेंगे, राइट। तो ये वाटर जो है इसको पूरी तरह से कवर कर लेगा और ये फ्लो होता चला जाएगा। अब जो आयंस हैं इस बैग के अंदर, जो भी आयंस हैं वो सभी आयंस जो है यहाँ से धीरे धीरे रिमूव होते चले जाएंगे और आपके पास यहाँ पे प्योर कोलॉइड बन जाएगा, राइट। और इसी मेथड को अगर हम फास्ट करना चाहें तो उसके लिए हमारे को दो इलेक्ट्रोड्स लगाने पड़ेंगे, राइट। तो यहाँ जैसे आप देख रहे हैं कि वाटर का फ्लो होता जा रहा है लगातार, और यहाँ पे आपके पास जो आयंस है वो इन दोनों इलेक्ट्रोड के साथ एक अटैचमेंट हो जाएगा, जिसको हम बोलते हैं कि वो इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण वो अटैच जाते हैं। और इस तरह की जो डायलिसिस है जिसमें कि आप इलेक्ट्रोड्स का यूज़ कर रहे हैं, इसे हम नाम देंगे इलेक्ट्रोडायलिसिस का। ये नॉर्मल डायलिसिस से थोड़ा सा फास्ट नेचर का होगा। इस पिक्चर में इस चीज़ को दिखाया हुआ है कि कैसे आप यहाँ पर दो इलेक्ट्रोड लगाते हैं, राइट। जैसे कि यहाँ पर एक ये इलेक्ट्रोड है जो नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है, यहाँ पर पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है। और आप देखते हैं जो क्रिस्टलॉइड्स है, मीन जो आयनिक पार्टिकल्स हैं, वो कॉन्टीन्यूसली यहाँ से इस मेम्ब्रेन से आउट हो जाते हैं। अब जो इसमें पार्टिकल्स यहाँ पर पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव कर रहे हैं, डेफिनेटली वो नेगेटिवली चार्ज होंगे, और जो नेगेटिव साइड जा रहे हैं वो पॉजिटिवली चार्ज होंगे। इस तरीके से आपके पास जो कोलाइड है वो प्यूरिफाइड हो जाता है। तो ये मेथड था इलेक्ट्रोडायलिसिस का। अब हमारे पास एक तीसरा मेथड है जिसे कि हम बोलते हैं अल्ट्रा फिल्ट्रेशन मेथड में। और इस मेथड में आपके पास नॉर्मल फिल्टर पेपर आप यूज़ नहीं करते हैं, because जो नॉर्मल फिल्टर पेपर्स होते हैं इनका साइज़ इतना बिगर होता है कि इसमें से आ, जो टाइनी पार्टिकल्स है वो तो पास होते ही होते हैं, कोलाइड पार्टिकल्स भी पास हो जाते हैं। तो हम इनके जो पोर साइज़ है उनको रिड्यूस कर देते हैं और उसकी रिडक्शन के लिए आप यूज़ करते हैं एक सोल्यूशन जिसका नाम है कोलॉइडियन, राइट। सो कोलॉइडियन एक बहुत ही बेस्ट इसका हल है जिसे कि हम बोलते हैं वो फोर परसेंट ऑफ नाइट्रोसेलुलोज है, राइट। सो नाइट्रोसेलुलोज एक तरह का एक्सप्लोजिव भी होता है, नाइट्रोसेलुलोज को हम यूज़ करते हैं, राइट। तो अल्कोहल और ईथर जो है इसके लिए सॉल्वेंट हो गए। तो आप इसको यूज़ करके इसमें उस फिल्टर पेपर को डिप कर लेते हैं एंड उसके बाद फिर इसको ड्राई कर लेते हैं एंड then finally हम इसका यूज़ कर लेते हैं एज ए अल्ट्रा फिल्टर, जिसका काम क्या होता है कि टाइनी पार्टिकल जो लाइक एटॉमिक या आयनिक साइज़ के हैं वो तो पास आउट हो जाएंगे, बट जो कोलाइड पार्टिकल्स हैं वो इसमें ब्लॉक हो जाएंगे। अब ये नॉर्मल फिल्ट्रेशन है जिसमें कि आप एक फनल लगाते हैं और इसमें आप सोल्यूशन डाल देते हैं तो फिल्टर हो जाता है। लेकिन इस तरीके से जो कोलाइडल पार्टिकल्स हैं वो इससे पास आउट हो जाते हैं इस नॉर्मल फिल्टर पेपर से। तो हमें अल्ट्रा फिल्टर्स सेलेक्ट करने पड़ते हैं और ये आपको यहाँ पे शो किया हुआ है। और ये जो चीज़ है आपके घर में भी लगा होता है जिसको हम रिवर्स ऑस्मोसिस बोलते हैं। आप देखेंगे कि इसके पोर साइज़ काफ़ी स्मॉल है जिससे कि बिगर पार्टिकल्स रुक जाते हैं और स्मॉलर पार्टिकल इससे ईजिली पास हो जाते हैं। तो इस तरीके से आप अल्ट्रा फिल्टर्स का यूज़ करके आप इलेक्ट्रोलाइट्स को रिमूव कर सकते हैं और Colloids को प्योरली ऑब्टेन कर सकते हैं। अब क्योंकि हमने Colloids को प्रिपेयर कर लिया है, उसे प्यूरीफाई भी कर लिया है, अब है सिर्फ उन Colloids की क्या प्रॉपर्टीज़ हैं जो हमारे लिए यूज़फुल हो सकती हैं। तो इन Colloids की जो प्रॉपर्टीज़ है उसको फाइव कैटेगरीज में क्लासीफाई किया गया है इस बुक में, जिसमें से जो फर्स्ट प्रॉपर्टी है वो है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। अब क्योंकि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी जो है ट्रू सॉल्यूशंस की प्रॉपर्टी है, तो सेम प्रॉपर्टी जो कोलाइड पार्टिकल्स भी शो करते हैं, बट इसमें एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। अगर आप इन पिक्चर्स को देखेंगे, इन डॉट्स को देखेंगे, तो ये डॉट्स का साइज स्मॉल है as compare to these dots, right. तो अगर मैं ये समझता हूँ कि ये जो टाइनी पार्टिकल्स हैं ये ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स हैं, ओके, तो ये जो बिगर पार्टिकल्स हैं कोलाइड के पार्टिकल्स हैं, तो ऑब्वियसली इनका जो मोलर मास है that is smaller M and इसका जो मोलर मास है that is capital M. तो अगर मोलर मास बिगर होगा तो डेफिनेट सी बात है कि इनकी जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ होंगी वो प्रॉपर्टीज़ लोअर होंगी, राइट। तो इनकी जितनी भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ हैं, फोर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़, उन सभी कॉलिगेटिव की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी जो वैल्यूज़ हैं वो स्मॉलर ऑर्डर की आती हैं। ये एक बहुत बड़ा एविडेंस है इस बात का कि वो पार्टिकल्स जो हैं कोलाइडल हैं या फिर ट्रू पार्टिकल्स हैं, ट्रू सोल्यूशन है, या फिर यूँ कह लो कि हम इन प्रॉपर्टीज से ये पता लगा सकते हैं कि वो पार्टिकल जो है वो कितने स्मॉलर साइज में हो सकते हैं, राइट। नेक्स्ट इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो है वो है टिंडल इफेक्ट, ओके।
सो टाइंडल इफेक्ट की जो एक्सप्लेनेशन है वो जॉन टाइंडल ने 1850s के अराउंड पब्लिश किया था और जॉन टाइंडल ने इस इफेक्ट के अलावा डायामैग्नेटिज्म का कॉन्सेप्ट भी एक्सप्लेन किया। टाइंडल इफेक्ट बहुत कॉमन है, ये जस्ट एक स्कैटरिंग ऑफ लाइट है by the colloid particles, right. So बहुत ही सिंपल है, scattering of the light by the colloid particle is the Tyndall effect, right. तो आपके इस बुक में इसको एक्सप्लेन किया गया है कि किस तरीके से आपके पास एक लाइट का सोर्स होगा और आपके पास यहाँ पर कोलॉइड है, तो जो लाइट सोर्स होगा वो जैसे ही आप इस कोलॉइड से पास करेंगे तो ये जो पार्टिकल्स होते हैं ये इसको स्कैटर करते हैं डिफरेंट डायरेक्शंस में, राइट। और जब ये इसको डिफरेंट डायरेक्शंस में स्कैटर करते हैं तो डेफिनेटली अगर आप एक यहाँ माइक्रोस्कोप रख देते हैं तो माइक्रोस्कोप से आप उस स्कैटर लाइट को कैच कर लेते हैं and by that you can visualise those particles, right. अब यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा कॉन्सेप्ट है, वो है टाइंडल कोन का। बेसिकली अगर आपके पास ये लाइट सोर्स है और अगर आप इस लाइट सोर्स के आगे यहाँ पे कंसंट्रेट करने के लिए अगर आप एक कन्वेक्स लेंस लगा लेंगे तो डेफिनेटली ये लाइट सोर्स जो है वो कन्वर्ज हो जाएगा यहाँ पर इस पॉइंट पे फोकल लेंथ पर। तो आपके पास यहाँ पर जो कोन टाइप दिखता है, ब्राइट कोन जो है वो लाइट यहाँ से आएगा और ऐसे, तो एक कोन आपको यहाँ नज़र आएगा, एक कोन आपको यहाँ नज़र आता है, राइट। तो इस ब्राइट लाइट कोन को हम बोलते हैं टाइंडल कोन, राइट। तो इसके लिए मैं आपको एक एक्सपेरिमेंट करके दिखाता हूँ, फिर हम इसको पूरी तरह से समझ सकते हैं, राइट।
अब जैसे कि मैंने यहाँ पर इस बीकर में सिंपली वाटर ऐड किया है और अब अगर आप इस बीकर में सिंपली ये लेज़र बीम यहाँ से फ्लैश करते हैं तो आप देखते हैं कि सामने यहाँ पे स्क्रीन पे लाइट नज़र आती है, लेज़र बीम, राइट। और अगर आप इस कैमरे को यहाँ पे ऊपर देखेंगे तो आपको यहाँ से कोई भी, आ, बीम नज़र नहीं आ रही है, राइट। लेकिन अब मैं इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करता हूँ और फिर हम देखते हैं कि ये एक्सपेरिमेंट हमें क्या रिजल्ट देता है, राइट।
ऑल राइट, सो मैं इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड कर रहा हूँ अभी, राइट। ये हमने सीरीज में मिल्क ले रखा है, तो इसमें मैंने थोड़ा सा मिल्क ऐड किया है और इसको जस्ट शेक किया है। हम देखते हैं कि पाथ इसमें विजिबल हुआ है लाइट का या नहीं, राइट। तो ये आप देखेंगे इसमें पाथ विजिबल हो चुका है, ओके। और आप देखेंगे कि यहाँ पर भी आपको एक लाइट बीम नज़र आ रही है, ये देखिए। तो ये जो विजिबिलिटी है पाथ की, ये प्रूव करता है कि ये जो सोल्यूशन है या, सॉरी जो ये मिक्सचर है ये कोलाइड है। अगर मैं इसके अंदर और ज़्यादा मिक्सचर करना शुरू कर दूँगा मिल्क का, तो इसके पाथ की विजिबिलिटीज़ जो है वो कम हो जाएंगी, राइट। सपोज अब मैंने ये सारा ऐड किया,
ओके, और अगर आप अब देखेंगे, इसको कंसिडर करेंगे तो इस वक्त ये ऐसा मिल्कीनेस की जैसा लाइन था वो नहीं शो करेगा, राइट। इंस्टेड ऑफ that आपको यहाँ पर ये एक हल्का सा आपको ब्राइट पाथ नज़र ज़रूर आता है, राइट, जिसमें कि आपको एक कोन जैसी शेप नज़र आती है इस पॉइंट पे, राइट। तो अगर आप यहाँ पर इस पॉइंट पर अगर आप कंसिडर करेंगे तो आपको यहाँ पे कोन नज़र आता है, ओके। सो ये जो एक्सपेरिमेंट है जिसमें कि ये पाथ विजिबिलिटी है, इसे हम बोलते हैं टाइंडल इफेक्ट, राइट। इसी इफेक्ट के कारण भी आपको देखने को नहीं मिलता है, कई बार पेड़ों से छनती हुई रोशनी भी आती है, राइट।
राइट। सो इस तरह से जो इफेक्ट आपको दिख रहा है यहाँ पर स्कैटरिंग हो रही लाइट की, इसे हम बोलते हैं टाइंडल इफेक्ट, राइट। और टाइंडल इफेक्ट बेसिकली एक बहुत बड़ा एविडेंस है इस बात का कि कोलॉइड है।
हम एक और एक्सपेरिमेंट के ज़रिए इसको सीख सकते हैं। जैसे कि सपोज़ कीजिए ये मेरे पास एक अगरबत्ती है और हम इस अगरबत्ती से उठने वाले जो धुएँ हैं हम उसके साथ चेक कर सकते हैं कि वो भी पार्टिकल्स जो हैं क्या कोलाइडल साइज़ में होते हैं या नहीं, ओके। तो मैंने अभी इस अगरबत्ती को लाइट कर लिया है, राइट, और अब आपको यहाँ पे फ्यूम्स नज़र आ रहे हैं। सो साथ ही हम इस लेज़र बीम के साथ में इसको रिकॉर्ड करते हैं, देखते हैं कि यहाँ पे क्या नज़र आता है, राइट। सो मैंने यहाँ लेज़र बीम रखा है, राइट। तो यहाँ पर आपको ये कुछ नज़र आ रहा होगा बीच में लाइट्स,
तो आपको यहाँ पे फ्लैश नज़र आ रहा है, राइट। ये जो आपके पास स्क्रीन पे जो फ्लैश नज़र आ रहा है ये क्यों बन रहा है? क्योंकि यहाँ पर जो फ्यूम्स के जो पार्टिकल्स हैं वो इस लाइट को स्कैटर कर रहे हैं, राइट। और इसे ही हम बोलते हैं टाइंडल इफेक्ट।
टाइंडल इफेक्ट का यूज़ करते हुए एक साइंटिस्ट ने, जिसका नाम था रिचर्ड एडोल्फ जिमोंडी, जिन्हें कि 1925 में नोबेल प्राइज़ भी इसके लिए दिया गया था, इन्होंने अल्ट्रा माइक्रोस्कोप डिज़ाइन किया, राइट, जो कि बेस्ड था टाइंडल इफेक्ट पे। और आपको यहाँ पर एक इसके पिक्चर दिखाई जा रही है जिसमें कि आप देख सकते हैं कि यहाँ के एक लाइट बीम आती है जो पार्टिकल से हिट होने के बाद जब कैच हो जाता है तो ये हमें नज़र आता है कि पार्टिकल का साइज़ क्या है, राइट। तो ये बहुत ही ख़ास डिस्कवरी थी, राइट। और यहाँ पर जो नाम रखा गया अल्ट्रा माइक्रोस्कोप, वो अल्ट्रा स्टैंड्स जो यहाँ पे बन रहा है, that stands for the ultra radiations, right. तो इस तरीके से जो अल्ट्रा माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी हुई थी और इसके लिए रिचर्ड एडोल्फ जिमोंडी को 1925 में नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था। तो पॉइंट ये था कि जो टाइंडल इफेक्ट है उसके पीछे के थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन क्या है। तो थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन बहुत ही सिंपल है कि जितने भी पार्टिकल्स हैं, कोलॉइड के जो पार्टिकल्स हैं, अगर उन पार्टिकल्स का साइज़, राइट, अगर उन पार्टिकल्स का साइज़ जो है वो रेडिएशन के जो वेवलेंथ है, अगर वो वेवलेंथ से
स्मॉलर हैं, वो पार्टिकल का साइज़ अगर वेवलेंथ से स्मॉलर हैं तो वो पार्टिकल्स आपको कभी नज़र नहीं आएंगे, राइट। तो स्कैटरिंग का जो सबसे सिंपलेस्ट कॉन्सेप्ट है वो ये है कि जो वेवलेंथ है रेडिएशन का और जो पार्टिकल का साइज़ है वो क्लोजली मैच होना चाहिए, ओके। तो जैसे कि अब मेरे पास वाइट लाइट है तो, सपोज वाइट लाइट है तो वाइट लाइट में आपके पास डिफरेंट कलर्स हैं, जैसे यहाँ मैंने लिखा है विबग्योर, ठीक है। तो अलग अलग कलर्स मीन्स अलग अलग वेवलेंथ। तो जिस रेडिएशन का वेवलेंथ मैच कर जाता है पार्टिकल साइज से, केवल वही स्कैटर होती है। जैसे कि अगर यहाँ पर हम देखें तो हमारे कॉन्सेप्ट है कलर का, कलर ऑफ द स्काई। तो जो कलर ऑफ द स्काई है वो ब्लू है, बिकॉज जो इन बिटवीन जो पार्टिकल्स हैं वो ब्लू लाइट को स्कैटर करते हैं। Why? Because of their size, ठीक है। पार्टिकल का साइज़ काफ़ी स्मॉल होता है। अगर पार्टिकल का साइज़ बिग होता जाएगा तो वो फिर green, yellow, orange and red भी स्कैटर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अब अगर मेरे पास मिल्क का पार्टिकल है, जैसा कि अभी आपने देखा था वीडियो में, तो मिल्क के पार्टिकल्स को अगर हम रिफ्लेक्टेड लाइट को देखते हैं तो वो ब्लू अपीयर होगा, राइट। और अगर हम उसे ट्रांसमिटेड लाइट के फॉर्म में देखते हैं तो वहाँ से हमें वो रेड अपीयर हो जाता है। सिमिलरली जो गोल्ड का सोल है, जो गोल्ड सोल्स हैं वो भी रेड कलर होंगे। जैसे जैसे उनका साइज़ बढ़ता जाएगा उनका कलर चेंज होता जाएगा, जैसे purple, then blue and then finally golden colour, ठीक है। तो ये बड़ा ही सरप्राइजिंग चीज़ है कि यूजुअली जो गोल्ड के ज्वेलरीज हमने देखी हैं वो येलो होते हैं, बट जो गोल्ड का सोल है that is bright red in colour. तो जो कलर्स हैं वो कलर्स डिपेंड करते हैं इनके शेप, साइज़, राइट। बेसिकली जो पार्टिकल बिगर साइज़ के होंगे वो बिगर वेवलेंथ को एब्जॉर्ब कर लेंगे। अब क्योंकि छोटे वाले को एब्जॉर्ब नहीं करेंगे तो वो ट्रांसमिट हो जाएंगे, राइट। अब ये एब्जॉर्ब करना क्या है ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा बताने वाला है, लेकिन यहाँ पर मैं इसको डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। तो सिंपल है, लार्जर पार्टिकल जो है लार्जर वाले को एब्जॉर्ब करेंगे और शॉर्टर वेवलेंथ को ट्रांसमिट करेंगे, राइट। इसी तरीके से जैसे अगर आपके पास अभी गोल्ड की एग्जांपल दी थी मैंने कि गोल्ड के अलग अलग जो है कलर है, जैसे यहाँ पे रेड आपको दिख रहा है, रेड है, पर्पल है, देन ब्लू है एंड गोल्ड है। तो आप देख सकते हैं कि इनमें साइज़ में कितना फ़र्क पड़ रहा है, राइट। तो साइज़ जैसा जैसा इसका बढ़ता चला जाएगा इसका कलर भी चेंज होता चला जाएगा, ओके। नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी है वो रॉबर्ट ब्राउन की वजह से है। रॉबर्ट ब्राउन ने एक बड़ा ही सिंपल एक्सप्लेनेशन दिया था कि ये पार्टिकल जो हैं लॉन्ग टाइम तक सेटल डाउन क्यों नहीं होते, और उन्होंने इसका सिर्फ एक ही रीज़न दिया था, और वो रीज़न ये था कि इन पार्टिकल्स के ऊपर हमेशा ही एक अनबैलेंस्ड फोर्स एक्ट करता है। अनबैलेंस्ड फोर्स का मतलब ये होगा कि net result is not zero, और इसलिए वो पार्टिकल जो हमेशा मोशन में ही रहते हैं। इसी मोशन को जो है ब्राउन के नाम पर रखा गया था, नाम ब्राउनियन मोशन।
तो इस चीज़ को यहाँ पे इस पिक्चर में दिखाया गया है कि ये जिग जैग मोशन है। फॉर एग्जांपल एक पार्टिकल यहाँ से मूव करता है और फिर यहाँ पे किसी से कोलाइड होता है, देन इसका डायरेक्शन टर्न हो जाता है और इस तरीके से डिफरेंट डायरेक्शंस में इसका मोशन होता है। अगर आप इस शॉर्ट एनिमेशन में देखेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ रेड, येलो और ब्लूज आपको नज़र आ रहे लाइंस। ये रैंडम लाइंस नज़र इसलिए आ रही हैं क्योंकि हमने इसको यहाँ पे एनिमेट किया हुआ है कि पार्टिकल जो है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं जा पा रहा है, वो बार बार कहीं ना कहीं से एक अनबैलेंस फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है। जैसे कि अगर आप इस रेड एरो पर अपनी आइज़ को फोकस करेंगे तो आप इसमें देखेंगे कि ये रैंडम डायरेक्शन में मूव कर रहा है because of those unbalanced forces. अब अगर मैं इसको थोड़ा बिगर पार्टिकल्स करके दिखाता हूँ तो कुछ अलग से दिखाई देता है। जैसे कि आप यहाँ पर एक बड़ा सा डस्ट पार्टिकल देख रहे हैं और आप देखते हैं कि इस डस्ट पार्टिकल के ऊपर अनबैलेंस्ड फोर्स लग रही है और वो कभी इधर मूव कर रहा है, कभी इधर मूव कर रहा है। वो अनबैलेंस्ड फोर्स आपको इस एरो से नज़र आता है, राइट। सो ये कॉन्सेप्ट कहलाता है ब्राउनियन मोशन, राइट। फाइनली हमारे पास इसकी जो लास्ट प्रॉपर्टी है वो है चार्ज। क्योंकि हम कोलाइडल पार्टिकल्स को बनाने के लिए अक्सर देखते हैं कि आपके पास कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स जो है उसके साथ में केमिकली रिएक्ट करके बन जाते हैं या ड्यूरिंग पेप्टाइजेशन मेथड भी कुछ एड्जॉर्ब वो करके चार्ज कैरी कर जाते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास जो कोलाइडल पार्टिकल्स हैं उनके ऊपर डेफिनेटली कोई ना कोई चार्ज हो सकता है। और इस तरीके से हमारे पास इनकी दो क्लासेस हैं जो कि यहाँ पे दिखाई जा रही है आपको। तो एक है पॉजिटिवली चार्ज, दूसरा है नेगेटिवली चार्ज Colloids, राइट। तो इन दोनों के एग्जाम्पल्स आपके सामने रखी हुई हैं। जैसे कि पॉजिटिवली चार्ज्ड कोलॉइड, इसका, इसका एग्जाम्पल आप देखेंगे कि पॉजिटिवली चार्ज में यहाँ पे एल्यूमिनियम, क्रोमियम, आयरन के ऑक्साइड्स हैं और नेगेटिवली चार्ज वाले में देखेंगे कि कॉपर, सिल्वर, गोल्ड सोल्स हैं, ये मेटालिक सल्फाइड्स हैं या एसिडिक डाइज हैं, राइट। और वहीं पर अगर आप देखेंगे यहाँ पे बेसिक डाइज जो हैं वो पॉजिटिवली चार्ज होंगे और इसके अलावा हीमोग्लोबिन है या ऑक्साइड्स हैं, ये सभी पॉजिटिवली चार्ज हैं। तो ये सभी थी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ या चार्ज प्रॉपर्टीज़, सारी प्रॉपर्टीज़ जो है Colloids की प्रॉपर्टीज़ थी। ओके।